यवतमाल जिला मध्यवर्ती सहकारी बैंक के संचालक पद के लिए हाल ही में संपन्न हुए चुनाव में जीत दर्ज करने वाले पूर्व विधायक संजय देशमुख के दो कार्यकर्ताओं के खिलाफ बुधवार को दिग्रस पुलिस थाने में शिकायत दर्ज की गई है। इस संदर्भ में दिग्रस पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार मंगलवार को गुरुदेव नगर परिसर में जीत का जश्न मना रहे संजय देशमुख के कुछ कार्यकर्ताओं ने सुधीर देशमुख के घर के सामने न सिर्फ आतिशबाजी की बल्कि उनके घर में घुसकर महिलाओं से गाली गलौज करने, जान से मारने की धमकी देने और गले से दो लाख रुपए कीमत की सोने की चेन छीनने का आरोप उपरोक्त शिकायत में सुधीर देशमुख ने लगाया है, जिसके बाद दिग्रस पुलिस ने गौलीपुरा निवासी आरोपी मोहम्मद सलीम शेख पीरू पटेल, गांधीनगर निवासी आरोपी मनीष श्रीधर मुनि पर धारा चार सौ बावन, तीन सौ बयानवे, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह के तहत मामला दर्ज किया गया है। गौरतलब है कि इस कथित मामले में आरोपियों द्वारा इस्तेमाल की गई तीन लाख रुपए कीमत की मारुति कंपनी की कार पुलिस ने जब्त की है। पुलिस निरीक्षक सोनाजी आमले के मार्गदर्शन में इस मामले में आगे की जांच सहायक पुलिस निरीक्षक धीरेन्द्र सिंह बिलावल सहित अन्य पुलिस कर्मचारी कर रहे हैं। बहरहाल राजनीतिक विरोध के चलते उभरे इस मामले को लेकर फिलहाल दिग्रस के सियासी हलकों में बहस और चर्चा का दौर जारी है। INBCN news के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।